हेलो फ्रेंड्स, मैं Preeti Srivastava fun party game से आज आप सभी को बहुत ही एक अच्छा सा गेम बताने वाली हूँ, जिसके लिए मुझे लगता है कोई भी सामान खरीदने की बिल्कुल भी ज़रूरत है। और उसमें क्या क्या है, एक एक प्रकार की ये हाउजी ही है जो सारी उम्र के लोग खेल सकते हैं। सामान चाहिए और इसे कैसे खेलना है ये सब बताने से पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मुझे कमेंट्स करते रहिए जिससे मुझे पता चल सके कि मेरे वीडियोज़ आपको कैसे लग रहे हैं। इसको खेलने के लिए हाउजी के काउंटर चाहिए जो वन टू हंड्रेड तक होते हैं, ये चाहिए। और हमें चाहिए है ए बी सी डी। तो ये मेरे पास से काउंटर्स की तरह ही थे, बच्चों के गेम के थे मेरे पास। तो तो आपके पास यदि ये हैं तो आप इसको ले लीजिए और नहीं है तो आप बस एक चिट पे ए बी सी डी लिख लीजिए, ठीक है। तो ये दो चीज़ों से ये गेम होने वाला है और सबको देने के लिए इतनी पेपर की स्लिप, आप सबको एक एक पेन। तो अब हम ए बी सी डी वाले को भी अपने इस पाउच में रख लेते हैं और वन हाउजी काउंटर्स को भी इसमें रख लेते हो। बताती हूँ मैं कैसे खेलना है। सबसे पहले आप सारे जितने भी मेंबर हैं, ये बहुत बड़े बिग ग्रुप को भी आप खिला सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है, आप किसी भी ग्रुप को खिला सकते हैं। तो आपका जैसे हम आपको बोलना ये है कि आप अपने नाम के थ्री अल्फ़ाबेट लिख लीजिए। जैसे मेरा नाम प्रीति है तो मैं अपने नाम से लिख लेती हूँ, कोई भी लिख लीजिए, आगे पीछे का कोई इशू नहीं है। पी लिख लिया मैंने, आर लिख लिया और ई लिख लिया, ऐसे मैंने लिख लिया इसको। तो अब करना क्या है इसको मैं बताती हूँ इसको कैसे करना है। तो इसमें करना ये है कि सबसे पहले तो आपको इसमें मिनट टाइम्स का कोई इशू नहीं है, ये एक प्रकार की हाउजी है, दो चीज़ों से खेलने वाली, यूनिक है। अब इसमें क्या करना है, धीरे से आपको एक हाउजी का काउंटर्स निकाल ए sorry A B C D निकालनी है। जैसे निकला इसमें एल, अब एल हमारा नहीं है लेकिन पूरे बिग ग्रुप में किसी न किसी ने किसी ललिता लक्ष्मी इन्होंने लिखा होगा, और एक निकालना है काउंटर, तो इसको एल के पास रख देना है इस तरीके से। मतलब जि, जिसका एल कट होगा वो 53 नंबर लिख लेगा, जिसका भी एल कट होगा। अब आप अपन निकालेंगे, अब निकाला तो मेरा निकला है पी, वेरी गुड। तो पी हमारा था, तो पी को हम पी के नीचे हमें क्या सब लिखना है वो हम देख लेते हैं। पी के नीचे आया जैसे 48, तो हम इसको इसके नीचे लिख लेंगे 48। उसके बाद फिर निकालेंगे, देखते हैं क्या आर, आर हमारे में है तो आर को हम देख लेते हैं कि आर के साथ हमें जैसे ही आर बोला तो हमें अलर्ट रहना है कि हमारा नंबर क्या बोला, thirteen, thirty nine, sorry thirty nine, तो हम इसके नीचे लिख लेंगे थर्टी नाइन।
ई। ई हमारे में है, किस्मत से बहुत ही जल्दी आ गया है, वरना बहुत देर हाउजी की तरह बहुत समय भी लग जाएगा और उसमें हमें एक नंबर निकालना है, वो आया है एटी। तो हम इसके नीचे लिख लेंगे एटी और हम तीनों को प्लस कर लेंगे, फोर्टी एट, थर्टी नाइन और एटी। जिनके तीनों कट हो गए हैं उनसे हम बोल देंगे कि आप अपना कट करके और जो नंबर्स आपके साथ आए हैं आप उसको टोटल करके रख लीजिए। अब इसका हम टोटल कर लेते हैं, नाइन एट सेवनटीन और वन फाइव थ्री एट और एट सिक्सटीन, हमारा टोटल आया वन सिक्सटी सेवन। इस तरीके से हम इसको टोटल करके रख लेंगे। और अब इस पूरे जब तक लेटर्स और नहीं हो जाते हैं, जब सबका कट जाना चाहिए, ये निकाल दो। जब हमें क्योंकि twenty six A B C D twenty six है तो हमें ट्वेंटी सिक्स ही इसमें से हाउजी काउंटर्स निकाल करना है, कॉल करना है। मोस्टली थ्री थ्री अल्फ़ाबेट हैं, तो सबसे पहले तो पूछ लीजिए हंड्रेड से ऊपर कौन कौन है। यदि हंड्रेड से ऊपर टेन लोग हैं तो बाकी सब लोग गए, ठीक है। तो अब हंड्रेड से ऊपर चलने दीजिए। अब उसके बाद पूछ लीजिए, जैसे थोड़ा सा कॉल करके पूछते जाइए, वन हंड्रेड एंड टेन के ऊपर कौन है, वो सिर्फ खड़े रहेंगे, बाकी सब बैठ जाएँगे। इस तरीके से आप इसे कम करते जाएँगे, करते जाएँगे, करते जाएँगे। फिर पूछेंगे वन फिफ्टी के ऊपर कौन है, तो फिर भी जैसे वन सिक्सटी सेवन है तो है, काफ़ी सारे लोग होंगे इसमें, तो वन सिक्सटी सेवन तक। फिर उसके बाद ऐसे पूछते जाइए, जो सबसे लास्ट में बचेगा, जिसका सबसे हाईएस्ट आया होगा वो होगा फर्स्ट, उसका सेकंड हाईएस्ट जो होगा वो सेकंड, और जो थर्ड हाईएस्ट होगा वो थर्ड आ जाएगा। है जैसे वन सिक्सटी सेवन है, वन सिक्सटी सेवन है और यही फर्स्ट है, तो आप क्या कर सकते हैं, यदि आपको दोनों को देना है तो दोनों को दीजिए, वरना उनसे एक हाउजी काउंटर्स को मिक्स करके उठवा लीजिए, जिसका हाईएस्ट हो उसे फर्स्ट दे दीजिए, ठीक है। इसको आप पहले से ही डिक्लेयर कर दीजिए।